Hello friends, welcome to study everyday with Vijay sir. दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि rrb ntpc के एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को से रिक्वेस्ट है कि ऐसी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बिल्कुल भी इसे मिस मत करिएगा दोस्तों, ठीक है। तो करना क्या है दोस्तों, ऐसे आपको आपके बार बार मिलेगी नहीं दोस्तों, ये अपॉर्चुनिटी बहुत ही आपके लिए बेनिफिट लाने वाली, बार बार ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलती है दोस्तों। तो कड़ी मेहनत करना है, चाहे जो भी हो जाए, rrb ntpc में सिलेक्शन पक्का लेना है दोस्तों। तो आपको पता है जैसा कि और टोटल पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर वैकेंसी है दोस्तों। आज की इस वीडियो में आप लोगों से बताऊंगा कि आपको कैसे प्रिपेयर करना है, क्योंकि ज़्यादा समय बचा ही नहीं है, ठीक है। तो इस एग्ज़ाम में आप 100% आप लोगों को सिलेक्शन हो जाएं। तो दोस्तों, पहला पेपर आपका एग्ज़ाम होता है सीबीटी फर्स्ट और दूसरा होता है सीबी टू सेकंड में, ठीक है। सीबीटी फर्स्ट में आपकी रीजनिंग होती है, कितने टोटल रीजनिंग दोनों को मिला के पैंसठ पैंसठ होती है, और इंग्लिश आपका नहीं पूछा जाएगा इसमें। बहुत ही अच्छी बेनिफिट है दोस्तों, इंग्लिश लैंग्वेज में आपका इंग्लिश लैंग्वेज का कुछ भी नहीं पूछा जाएगा इसमें, ठीक है। दोस्तों, आप लोग को कैसे स्मार्टली प्रिपेयर करना है ये इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो स्मार्टली प्रिपेयर करने के लिए आपको क्या है, वीडियो अंत तक जरूर देखना है, ठीक है। तो इसके लिए वीडियो अंत तक जरूर देख, देखने के साथ साथ बात करेंगे how to prepare RRB NTPC post. RRB NTPC के पोस्ट में कैसे प्रिपेयर करें जिससे हम स्मार्ट स्मार्टली प्रिपेयर से साथ साथ अपना एक स्थान पक्का कर लें, ठीक है, अपना सिलेक्शन पक्का कर लें rrb ntpc का, ठीक है। तो दोस्तों सीबीटी है क्या? सीबीटी दोस्तों नॉन टेक्निकल पॉपुलर पोस्ट है दोस्तों, ठीक है। ऐसी पोस्ट है कौन सी, नॉन टेक्निकल पॉपुलर पोस्ट है दोस्तों, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखेंगे rrb ntpc की बात करेंगे। आरआरबी में देखिए दोस्तों, यहाँ पर आरआरबी में आपको करना क्या, फर्स्ट पेपर होगा सीबीटी फर्स्ट पेपर होगा सीबीटी वन, ठीक है। दूसरा पेपर होता है सीबी टू सेकंड होता है। जब आप सीबी टू फर्स्ट क्वालिफाइड कर देते हैं तब आपका सीबी टू सेकंड पेपर होता है, ठीक है। अब इसमें आपको करना क्या है, सीबी टू फर्स्ट में क्या क्या पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको सिलेबस हम बता दे रहे हैं, कौन कौन सी बुक्स पढ़ना है ये भी हम आपको आज बता देंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आप कम समय में ज़्यादा अपॉर्चुनिटी के साथ कैसे अपना रीडिंग कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए, तो सी बी टी वन में आपका जो फर्स्ट है सी बी टी दोस्तों क्या बताया था मैंने, नॉन टेक्निकल पॉपुलर पोस्ट, ठीक है, कंप्यूटर बेसिक टेस्ट, ठीक है। ये तो नॉन टेक्निकल पॉपुलर पोस्ट है आपका। इसमें क्या रहता है आपका, कंप्यूटर बेसिक टेस्ट रहता है सीबीटी फर्स्ट में, ठीक है। अब सीबीटी फर्स्ट में देखो तीन चीज़ें आपको करना है, क्या है आपको इसके बारे में बता दे रहा हूँ।
तो दोस्तों आपका क्या है, एक जनरल इंटेलिजेंसी हो गया, ठीक है, या रीजनिंग कह लें। इसमें दोस्तों आपका एनालॉजी क्वेश्चन जैसे इंटेलिजेंस हो गए, एनालॉजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अब मैं बात करूंगा मार्क्स के, आपका जनरल अवेयरनेस में 40 मार्क्स का पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है, सी बी टी वन में। मैथ्स आपका इसमें 30 मार्क का होता है, ठीक है, और आपका सी आई एंड are में क्या है, 30 मार्क का ये भी रहता है, ठीक है। तो आपके सी बी टी फर्स्ट में और सी बी टी सेकंड में क्या रहता है दोस्तों, यही तीनों रहेंगे, जनरल अवेयरनेस, मैथ्स और आपका जी आई एंड रीजनिंग पूछा जाएगा। लेकिन इसमें नंबर कितने का रहते हैं ये भी आपको बता दे रहा हूँ कि जनरल अवेयरनेस में आपको कितने नंबर का रहता है। जनरल अवेयरनेस हो गया, ठीक है, मैथ्स हो गया इसी में, और आपका जी आई एंड रीजनिंग, ठीक है, जनरल इंटेलिजेंस यानी कि एनोलॉजी जैसे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस ये भी आपका क्या रहता है, ये आपका दोस्तों कितने मार्क रहेगा, 50 मार्क्स रहता है, ठीक है। मैथ्स इसमें आपको 35 मार्क्स का रहेगा और जी आई एंड रीजनिंग दोस्तों इसमें 35 मार्क रहता है, ठीक है, आपकी ये सी बी टू में, ठीक है। पहले आपको सी बी टू फर्स्ट में एग्जाम जैसे क्वालिफाइड करेंगे तो फिर आपको सी बी टू में ये सारे क्वेश्चन आएंगे। अब बात आती है दोस्तों यहाँ पर जनरल अवेयरनेस, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस में आपको टोटल 90 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। मैथ्स आपका टोटल कितने मार्क होता है, 65 मार्क का हो सकता है, हो जाता है। और जी आई एंड रीजनिंग आपका दोस्तों ये कितने मार्क्स का हो जाएगा, सेवेंटी, सिक्सटी फाइव का ये भी हो रहा है आपका, क्योंकि 30 मार्क्स का सी बी टी वन में है और सी बी टू में आपका 35 मार्क्स का है, ठीक है। तो ये आपका हो गया, क्या पूछा जाएगा टोटल, ठीक है, C B two, C B T one और सी बी टू सेकंड में आपका टोटल तीनों में 90 मार्क्स, 65 का मार्क्स आपका मैथ्स हो जाएगा, जनरल अवेयरनेस आपका 90 मार्क्स और जी आई ए एंड रीजनिंग आपका 65 मार्क्स का हो जाएगा, ठीक है। अब आप बात करेंगे दोस्तों कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होने वाली है कि हमें कि इसको तैयारी कैसे करें। आपके जैसे जनरल अवेयरनेस हो गया उसकी तैयारी हम कैसे करें, चलिए वीडियो के माध्यम से आप तक जरूर पहुंचाएंगे। दोस्तों अब बा-, अब बात आती है जनरल अवेयरनेस की कि कैसे तैयारी करना है आपको, ठीक है। जनरल अवेयरनेस की तैयारी आपको कैसे करना है और कौन सी बुक आपको पढ़ना है, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस में क्या-क्या चीज़ें आती है आपको बताता हूँ। पहले होती है पॉलिटी, ठीक है, फिर सेकंड आपकी होती है साइंस, ठीक है, थर्ड आपकी होती है हिस्ट्री, ठीक है, फोर्थ आपकी हो जाएगा जियोग्राफी, ठीक है। फोर्थ में क्या आएगा, फर्स्ट आपका policy, science, history and geography, और आपका हो जाएगा फिफ्थ इकोनॉमिक्स। फिफ्थ क्या हो जाएगा आपका, इकोनॉमिक्स हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और आपका सिक्स होता है, क्या होता है, तो सिक्स आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, मिसक्लीनियस हो जाएगा, मिसक्लीनियस जीके। इसमें दोस्तों क्या तो पूछा जाता है, जैसे आपकी कौन सी सेलिब्रिटी है या कि जो सबसे पहली कौन सी लेडी है जो चाँद पे पहले पहुँची, कौन सी लेडी है जो माउंट एवरेस्ट पे पहले पहुँची, ठीक है। और इसमें हम करंट अफेयर्स को भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। एटम बॉम्ब की खोज किसने की, ये आपका क्या हो जाता है, मिसक्लीनियस जीके में आता है दोस्तों, ठीक है। और करंट अफेयर्स भी आपको सिक्स मंथ तक को आपको करंट अफेयर्स भी यहाँ पे इसी चैप्टर पे हम ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है। इसी में आपका पूछा जाता है। तो कितने हो गए आपके। अब बात आती है दोस्तों बुक्स की, कौन सी बुक से हम रीड करें। तो जर्नल अवेयरनेस में आपको कौन सी बुक लेना है दोस्तों, सबसे पहले आपको जर्नल किसकी लेना बुक, स्टडीज, जनरल स्टडीज की बुक आपको किसके लेना है, मेड इजी पब्लिकेशन की। कौन सी लेना है, मेड इजी पब्लिकेशन की, ठीक है। जनरल स्टडीज में आपको क्या है, मेड इजी पब्लिकेशन की बुक लेना है, ठीक है। और एक बात दोस्तों, ये अभी वाली बुक लेना, पुरानी बुक आपको नहीं लेना, ओल्ड बुक नहीं, नो नया जो आया हो उसको लेना है, ठीक है। तो रिविज्ड अपडेट एडिशन की बुक आप लेना है, ठीक है। रिविज्ड एंड अपडेट एडिशन की बुक आपको लेना है, जो कि अभी करंट की बुक हो, ठीक है। ओल्ड बुक आपको नहीं लेना है, करंट बुक जो हो इसकी general studies made easy publication की आपको उसको ले लेना है। उसमें आपको सारा क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी वो भी बता दूँ। उसमें आपका क्या है, पॉलिसी आपकी क्लियर हो जाएगी, ठीक है, पॉलिटी आपकी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। पॉलिटी पॉलिटिशियन में आपको यह क्लियर हो जाएगा कि आपको इसे बहुत अच्छा दोस्तों ये बुक मैं आपको प्रिपेयर कर रहा हूँ, क्योंकि और भी बुक मैंने रीड की है, लेकिन उसमें दोस्तों बहुत काफ़ी सारे दिया हुआ बे जो क्वेश्चन आते नहीं ना वो चैप्टर वहाँ पे दिया रहता है, लेकिन इसमें मैंने रीड किया, बहुत अच्छा लगा दोस्तों। आपको भी मैं इसीलिए प्रिपेयर के लिए कर रहा हूँ कि ये बुक आपको पढ़ लीजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। अब बात आती है हिस्ट्री की। हिस्ट्री में भी बहुत अच्छा इसमें दिया रहता है और जियोग्राफी का भी इसमें दिया रहता है, इकोनॉमिक्स भी आपको इसे बहुत अच्छा चीज़ें दी रहती हैं इसमें। और आपका ये हो जाएगा मिक्स क्लीनियस, आप इसमें को भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। मिक्स क्लीनियस को भी, मिक्स क्लीनियस जो आपका जीके है उसको भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। और करंट अफेयर्स तो आपको सिक्स मंथ तक के पढ़ लेना है, ठीक है। आप यह दो हज़ार उन्नीस तक हो सके तो पूरे पढ़ लें। अब बात आती है साइंस की। साइंस आपको किससे प्रिपरेशन करना है, ठीक है, किसको प्रिपेयर करें कि साइंस का बात करें तो साइंस की बुक के लिए मैंने दो बुक आपको बताया था कि मनोहर पांडे, ठीक है। फर्स्ट बुक आपकी क्या हो जाएगी, मनोहर पांडे, ठीक है। और सेकंड जो बुक आपकी आएगी, मनोहर पांडे आपकी फर्स्ट बुक हो साइंस के लिए, बहुत ही अच्छे इसमें दिया रहता है। और सेकंड आपकी लूसेंट पब्लिकेशन की बुक, ठीक है, लूसेंट पब्लिकेशन, दो बुक मैं आपको रिप्रेजेंट करूंगा, ठीक है।
तो मनोहर पांडे और लूसेंट पब्लिकेशन की दो बुक्स आपको रीड करना है। ये दोस्तों कर लिए ना तो बहुत इसमें आपको 80 से 90 परसेंट पूरा सिलेबस आ जाता है। तो ये बहुत अच्छा इसमें डीपली भी दिया रहता है दोस्तों, तो पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो आपको आपको क्या करना है कि साइंस के लिए आपको क्या करना है, मनोहर पांडे और लूसेंट पब्लिकेशन की बुक को रीड करना है। और जैसे मैंने आपको बता दिया कि जनरल स्टडीज़ में आपको मेड इजी पब्लिकेशन की बुक लेना है, वो भी रिविज्ड एंड अपडेट वाली बुक लेना है, जिससे आपका क्या हो जाएगा, पॉलिसी हो जाएगी, हिस्ट्री, जियोग्राफी, इको और मिक्स क्लीनियस जीके भी आपका क्लियर हो जाएगा। और करंट अफेयर्स आप सिक्स मंथ के लिए बिल्कुल ये 2019 के पूरे करंट अफेयर्स आपको रिवीजन करना है, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें बता दिया गया है बहुत अच्छे तरीके से। कोई भी डाउट है दोस्तों कमेंट बॉक्स जरूर कर दीजिएगा, वो भी डाउट हम नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से आपका क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो जनरल स्टडीज़ को मेड इजी पब्लिकेशन की आपकी बुक ले लेना है और साइंस के लिए आपको क्या है, मनोहर पांडे और लूसेंट पब्लिकेशन की बुक लेना है। बहुत अच्छा पूरा आपका, चाहे तो दोस्तों इसमें भी आपका मेड इजी पब्लिकेशन का भी आप साइंस पढ़ सकते हैं अगर आपकी इच्छा हो, अच्छा लगे। लेकिन सबसे ज़्यादा मैं प्रिपेयर करूँगा आपका मनोहर पांडे और लूसेंट पब्लिकेशन की। अब बात ही करंट अफेयर्स, तो करंट अफेयर्स आपको सिक्स मंथ तक के लिए ज़रूर पढ़ लेना है, ठीक है। मैथ्स में आपको क्या प्रिपरेशन करना है और आपका रीजनिंग हो गया। दोस्तों मैथ्स और रीजनिंग सभी एग्जामों के लिए एक ही रहता है, चाहे आपका एसएससी सीजीएल का हो, ठीक है। तो मैथ्स और रीजनिंग आपका टोटल कोई भी एग्जाम हो सारे एक ही जैसे रहते हैं, चाहे आपका मैथ्स हो चाहे रीजनिंग है, ठीक है। तो मैथ्स रीजनिंग के लिए आपका कोई भी एग्जाम हो सभी का सेम रहता है, ठीक है। आपका परसेंटेज हो गया, ठीक है, आपका नंबर सिस्टम हो गया और आपका टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड से क्वेश्चन हो गया, ठीक है। और आपका तो काफ़ी सारे रिलेशन में आपका रीजनिंग हो गया, रिलेशन बॉन्डिंग का जो ज़्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। नंबर मिसिंग का हो गया पूछा जाता है, और ट्रिगोनोमेट्री से हो गया आपका, ठीक है। तो काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं। और इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, मैथ्स के लिए आपको हमारे डेली वीडियोज मैं अपलोड करता हूँ, तो आपको वीडियोज़ देख लेना है, ठीक है। मैंने लगभग 150 प्लस वीडियोज़ बना चुका हूँ मैथ्स विथ रीजनिंग के लिए। तो आपको हमारे क्या वीडियोज़ में आपको जाकर नीचे से आपके सारे वीडियोज़ देख लीजिए, सारे चैप्टर आपके क्लियर हो जाएंगे। और जो भी चैप्टर बचा होगा जल्द से जल्द मैं कराने की कोशिश करूँगा मैथ्स और रीजनिंग का भी। तो मैथ्स का ज़्यादा फोकस किया हूँ दोस्तों, मैथ्स के सारे लगभग आपको चैप्टर 80% आपको मिल जाएंगे। कोई भी अगर मिसिंग है तो वो डेली मैं अपलोड करता हूँ, तो वो सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है दोस्तों। तो मैथ्स का डेली आपको वीडियोज़ देखते रहना है और रीजनिंग का दोस्तों कोई भी आप प्रैक्टिस ले लीजिए तो आपका मैथ्स और रीजनिंग का प्रैक्टिस करना है। अब बात ही है टाइम की, कितना टाइम बचा है, इतने टाइम में कितना प्रिपरेशन कर लें कि हमारा सिलेक्शन पक्का हो जाए, ठीक बता रहा हूँ टाइम।
टाइम दोस्तों क्या है दोस्तों, आपको पत, जैसा भी पता है कि बहुत कम समय बचा हुआ है प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है। इसमें आपको स्मार्टली प्रिपरेशन करना पड़ेगा। तो स्मार्टली प्रिपरेशन करने के लिए आपको क्या है, आठ घंटे का टाइम देना पड़ेगा। कितने का? आठ घंटे का आपको टाइम डेली देना पड़ेगा। सबसे पहले फर्स्ट सेट में आपको करना क्या है, फर्स्ट सेट में आपको क्या है, रीजनिंग पढ़ना है, ठीक है। रीजनिंग आपको क्या है, थर्टी मिनट्स का पढ़ना है, ठीक है। थर्टी मिनट्स आपका रीजनिंग हो जाएगा, ठीक है। और थर्टी मिनट्स में आपको करना क्या है, कोई भी एक सेट वीडियोज हमारा देख लेना है, कोई भी एक वीडियोज देख लीजिए रीजनिंग का। और आपको क्या है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। एक घंटे का टाइम टोटल देना है। आधे घंटे हमारा वीडियोज देखिए और आधे घंटे का कोई आपका प्रीवियस ईयर का पेपर है, वीडियो देखकर उन क्वेश्चनों को सॉल्व कीजिए, ठीक है। ये आपकी मैं रीजनिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों मैथ्स में। मैथ्स में हमें कितना टाइम देना चाहिए, ठीक है। आपको 24 घंटे टोटल होते हैं, जिसमें आपको 8 घंटे दो, दोस्तों देना है, ठीक है। आठ त्रिक चौबीस होता है, यानी कि आठ त्रिक चौबीस, सोलह घंटे आप कहीं भी करते रहिए, कुछ नहीं, आठ घंटे सो लीजिए, आठ घंटे जो भी वर्किंग हो होमवर्क कर लीजिए, लेकिन आठ घंटे आपको प्रिपरेशन में लगाना पड़ेगा। तो फर्स्ट घंटे क्या है, रीजनिंग लगाना है, एक घंटे केवल ओनली एक घंटे आपको रीजनिंग लगाना है। थर्टी मिनट्स का एक सेट कोई प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के उसे सॉल्व करना है और थर्टी मिनट्स में हमारा वीडियो एक देख लेना है, तो वो हो जाएगा, ठीक है। अब आते ही टाइम देखो, मैथ्स में आपको क्या करना है, दो घंटे लगाना है, ठीक है। और रीजनिंग के लिए आपको पाँच घंटे टाइम, जीके के लिए दोस्तों, जीके के लिए आपको क्या पाँच घंटे टाइम देना है। मैथ्स के लिए आप दो घंटे, लेकिन जीके के लिए आपको पाँच घंटे देना पड़ेगा, क्योंकि टाइम बहुत कम है दोस्तों, ठीक है। तो बात आती है मैथ्स में, मैथ्स को आपको दो घंटे टाइम देना है और जीके को आपको देना है पाँच घंटे, जिसमें आपका करंट अफेयर्स भी आ जाता है, ठीक है। तो सिक्स मंथ तक टॉप जितने भी करंट अफेयर्स है आपके, वो आपको रीड कर लेना है। जीके में हो गया जैसे दो अवार्ड हो गए आपके, ठीक है, अवार्ड फंक्शन हो रहे हैं तो उनके नाम हो गया, ठीक है। आपका हो गया इंटरटेनमेंट से हो गया, कौन सी मूवी अभी आई है तो वो सारी चीज़ें आपको पढ़ लेना है, कौन सी मूवी का लॉन्च हुई है, कितने सफलतापूर्वक इसका हुआ कि नहीं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद है तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, सभी दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो स्मार्टी प्रिपरेशन करने के लिए आपको हंड्रेड परसेंट अगर आपको ये जॉब आपको पक्की आपका सिलेक्शन पाना है तो बहुत अच्छा है दोस्तों। वीडियोज और हमारे मैथ्स और रीजनिंग देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। इंग्लिश आपका कुछ भी नहीं पूछा जाएगा दोस्तों।